तो चलो अब जेट पेक का उड़ाते हैं और देखते क्या होता है और भाई उड़ाते उड़ाते अब लोग देख सकते हो करेक्टर को जेव हाथ और पैर है वो जेट पेक से जूड़ चुके हैं आप लोग देख सकते हो करेक्टर यह हबारा पता नहीं कौन सी पीटी कर रहा तो चलो यार ऐसे बहुत अच्छाइच्छे मित जो है वो वीडियो में आगे आने वाले हैं तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना और चलो भाई हम आगे कि भी मित को ट्राइ करते हैं हेलो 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 गाइस कैसाब लोग विल्गम टू माई निव इंडियन बाइट रीडी वीडियो तो गाइस आनमे आपको टॉफ 5 ऐसे मित दिखाने वाला हूं जो आपने कहीं नहीं देखे होंगे तो चलो यार उन मित को ट्राइ करते हैं और देखते भाई वो कैसे मित ह होने वाले हैं सब्सक्काइबर को साथ होना पर लाक्म कौण साथ मेठेंगे तो ना उसके लिए हमें सबसे पहले भाई यहाँ पर ना जेट पेक और डैनसोर को स्पॉन कराना पड़ेगा तो सबसे पहले ना हम यहाँ पर डैनसोर को स्पॉन कर लेते हैं जिसका चिट कोड़े 50-50 तो यहां पर भाई हम 50-50 डैल करके ना डेनसोर को स्पॉन करते हैं और यहां पर हमारा डेनसोर आ चुका है तो चलो यार अब ना हम जेट पैक को भी स्पॉन कर लेते हैं तभी ना हमारा मैजिक होगा तो यहां पर ना हमारा जेट पैक भी आ चुका है तो चलो अब इन दोनो के बीच में चलते ओर साथ में बैटते हैं तभी हमारा मैजिक होगा तो चलो यहा पन्न में बीच में जा रहा हुँ भाई इधर से निकल ही नहीं पा रहे थे और भाई यहापन्न हम इसके ओपर बैठ चुके हैं और अब देखते हैं भाई कौँ सा मैजिक होने वाला है तो अब ना हमें इस जेट पेक को भाई उडाना पड़ेगा तो चलो यार उडाते हैं और देखते हैं भाई कौन सा मैजिक होने वाला है तो चलो भाई अब उडाते हम इसको तो हमारा जो जेट पेक है भाई वो उड़ चुका है और भाई सापा आप लोग देख सकते हैं जो करेक्टर के हांथ और पैर है भाई वो न जेट पैक से जुड़ गए है और यह पता नहीं कौन सी पीटी कर रहा है तो इसको आप लोग देख सकते हो करेक्टर का नीचे का हिस्सा भाई लग रहा है वो गायाब हो चुका तो ये नमित भाई बहुत ही मस्त था और खत़रनाक जो हे मैजिक हो चुका है तो जलो यार उतर कर देखे कहां पर हम पहुंच जाए और उतरने के बाद भाई हम फडाने के चले चाएंगे आप लोग देख सकते हो यहाँ पर भाई अगर हम इस गिलिच को करने के बाद उतलेंगे तो भाई यहाँ पर वर्ल्ड में चले जाएंगे तो जिसका चिट कोड है भाई 5554 बार तो चलो यहाँ पर ना हम इसको भी स्पॉन कर लेते हैं और यहाँ पर हमारी गोस्ट राइडर बाइक आ चुकी है तो चलो भाई अब इसको लेकर चलते हैं हम एरपोर्ट पर क्योंकि वहीं आएंगे जॉम्बी तो चलो भाई जॉम्ब चला है तो प्लीज याँ सब्सक्राइब कर लेना और हो सके तो और भी हमारी वीडियो देख लेना तो चलो भाई हम ना यहाँ पर इन जॉम्बी के पास आ चुके हैं और अभी तो एक आधे जॉम्बी ना हमारी साइड आ रहे हैं तो भाई आप लोग देख सकते हैं सारे मैं भी फेक दिया अपनी बाइक से तो मैं भी यहाँ पर गिर चुका हूं और जल्लियली भाई मुझे न अ पनी बाइक पर बैड़ना पड़ेगा नहीं तो इस जॉम्बी मुझे मार देंगे तो जल्लियली ना मैं यहाँ पर बैठ जाता हूं और भाई यहां पर आप में लो याँ दो बाराँ से और अब तो इन रोगों को कातम कर देंगे नहां पर देख सकते हो अपने और इस प्ल holiness को हम खातं देदो थिया जोंबी हमें अपर यह भी लड़कर कानफॉर्म्ड है तो चुलो यार अब हम नेक्ट मित को ट्राइब करते हैं और आप लोग वीडियो को लाइक करते ना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तो हमारा तीसरा मित है आप जोईस्टिक को लगा कर कोई भी भाइक को लो और बून ग्रेवटी लगा कर उसके ज जोईस्टिक को लाना पड़ेगा तो उसके लिए ना हमें सेटिंग में जाना पड़ेगा और यहां पर हमें आने के बाद भाई आप लोग यहां पर कंट्रोल में देख सकते हो टच लगा है हमारा तो यहां पर ना हमें जोईस्टिक को लगाना है और यहां पर हमारी जोईस् को लगाना पड़ेगा तो जिसका चिट कोड़े 71 तो यहां पर भाई हम इसको जल्दी से डैल कर देते हैं और यहां पर ना डैल करने के बाद मुन ग्रेवटी भाई लग चुकी है हमारी और अब ना हम एक बाई को भी मंगा लेते हैं तो भाई यह ना हमारी बाई का आच हूं और यह जो भाई के भाई दिवाल पर चलते हुए ना उड़ भी रही है तो यह मेजिक भाई थोड़ा थोड़ा तो काम कर रहा है और यहां पर आप लोग देख सकते हो और यहां पर यह हमारी बाइक फ्लाइंग बाइक बन चुकी है तो चलो यार अब हम अगला में ट एक एरोपलेन को बुलाओ और उसके ओपर कोई भी बाइक कोई स्पॉन करो और एरोपलेन में बैठो तो होगा मेजिक तो चलो भाई देखते हैं कौन सा मेजिक होने वाला है इस मित के बाद तो यहां पर ना हमें एक एरोपलेन को बुलाना पड़ेगा भाई यहां पर एर बाइक को भी हम इस पॉन कर लेते हैं तो यहाँ पर ना भाई हम कोईसी भी एक बाइक को इस पॉन करते हैं और वह भाई साब बाईक तो नीचे यह आ गई उस साइड आ भनोक देख दाते हो तो चलो Christians पर दूसरी बाईक को हम इस पॉन करते हैं और भाई करें ताकि मित हमारा हो सके और यहां पर ना भाई मैंने एक बाई को भी स्पोन कर लिया है तो आप लोग देख सकते हो यह जो बाई के ऊपर आ चुका हूँ और Airoplane ना हमारा भाई पीछे जा चुका है और अब अगर हम भाई इस बाई को चलाते हैं तो आप लोग देखते हैं तो Airoplane भी हमारा चला है तो Airoplane ना वहां ना और यहां पर आप लुग देखते हो भाई यह एरो पिलेन भी हमारा साथ ही में चल लाए तो अमनम में इन दोनों को भाई उड़ा कर देखने वालों क्या यह जो एरो पिलेन हैं यह हमारे यहां से कंट्रोल करके इसको उड़ा पाएंगे हम या फिन नहीं तो चलो भाई अब इसकी लीटर पर क्लिक करते हैं और देखते हैं भाई यह एरो पिलेन जा रहा है जा रहा है और दो बारा से भाई उसी दिवाल में जाके ठोक गया है तो मुझे नहीं लगता अब यह उड़ पाएगा तो चलो यार कोई पानने वैसे यह मित जो है वह मित कंफॉम्ड ह क्योंकि भाई यह गिली तो सच में अच्छी हुई है तो चलो यार अब अगले मित कोम्टर आई करते हैं तो हमारा पांचवा में थे भाई हेलिकॉप्टर के अंदर मैप है तो चलो यार देखते हैं क्या सच में यार हेलिकॉप्टर के अंदर मैप है भाई तो भाई अगर मेप होगा ना तो इस भाई इंडियन भाई ड्रेविंग के पूरे गेम मतलब जितने भी घर हैं उन सभी कन्वना नक्सा भाई मैप होगा तो चलो यार देखते हैं क्या वो सब कुछ हमें उस हेलिकॉप्टर के अंदर दिखाई देगा तो चलो यार यहां पना हमारा हेलिकॉ हेलिकॉप्टर के अंदर होता है वो सच में यहां पर सब कुछ है तो चलो यार आप बैठकर ही हमें मैप को देखना पड़ेगा तो मैंना यहां पर बैठ चुका हूँ और बाई साप आप लोगे आंपर देख सकते हो मैप तो यहां पर दिख रहा है पर यह ज्यादा साफ पिक्राई तो मुझे न इसको उड़ाकर ही देखना पड़ेगा तो चलो याझा अब उसको उड़ाकर हम किसी याइश साइड में लेकर चलते हैं तो गैस मेना इङस्ट्रो नहीं 한े साफ मोसान पड़ेगा तो यह जो मैं पर इसक तो रिखा दे shodid मैप जो हो दिखाए दे रहा है, तो भाई, वह मित कंफर्म्ड हैं, लेकिनुगश यह मैप ही है, हमारी City का बिलकुल भी नई है, यह पता नहीं कहा का है, तो यह इस हेलिकोप्टर में लगा दिया गया लूह, यह मित भी हमारा मित कंफर्मड है, तो चलो भाई अब यहाँ पर हमारे सारे मित खतम हो चुके हैं और अगर आपको भी मित पता होंगे तो कॉमेट कर देना ताकि हम निश वीडियो में ज्यादा से ज्यादा मित को ट्राइ कर सके जिसे आपको कर दो कर दो में लाई पक्ड़ियो रचाओ कर दो कर दोके कलेकल कॉ tut, छो च भी कर दो चार्ड़ियो क में हम निया पने कर दो कियादा कि व्त्ता कि बालके अग्या को हैँ